हाई दोस्तों देखिए आज बहुत ही जरूरी मैं आपको एक बात बताने वाला हूँ अगर आप एनाइवेस के स्टूडेंट है या ओपन स्कूल के स्टूडेंट है या आपने हाई स्कूल और एंटर या आप प्राइवेट स्टूडेंट है तो यह वीडियो आपके के सब्सक्राइब तो मैं हूँ आपका दोस्त बिलाज चौधरी और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल टैक्नो गिफ्ट तो चलिए शुरू करते हैं देखिए नीड का आपने नाम सुना होगा नीड मतलब नेशनल एलेजिबिलिटी कम एंट्रेंस टेस्ट यह ह और से उसमें आपको मिलता है एन नीड के तुरू ठीक है अब जो मैं शोकिंग न्यूज आपको देने वाला हूं वो यह है कि अगर आपने ओपन स्कूल से 12 किया हुआ है तो आप नीड का एक्जाम नहीं दे सकते हैं जी हां साथ में अगर आप प्राइवेट है और आप सोच रहे हैं कि मैं एंबीवेस का एक्जाम दे दूँ या एंबीवेस के लिए नीड का एक्जाम दे दूँ तो आप फिर भी एलिजिवल नहीं होंगे और तीसरी बात अगर आपने एक सब्जेक्ट से इंटर किया है सपोस्ज आप पहले मैथ के स्टुडेंट और आप चाह रहे थे कि आप बाइलोजी से इंटर कर लें तो आपने सिर्फ एक सब्जेक्ट का एक्जाम दिया और आप आप सोचते हैं कि मैं एलिजिवल हो गया हूँ नीड का एक्जाम देने के लिए तो आप गलत है आपको एलिजिवल नहीं किया गया है जी यहां मैं इसा कहां से बता रहा हूं तो चलिए चलते हैं पहले कम्पूर्टर स्कीन पर और देखते हैं किया यह जो मैं आपको न्यूज दिरहा हूँ वहां पर चलेंगे और information को पूरा confirm करेंगे तो अगर मैं बात करहाँ न्यूज्पीपर की तो आप देख सकते हैं इसमें लिखा है NEET में NIOS प्राइवेट छात्रों को नो एंट्री देश भर में MBBS और BDS दाकिलो की राष्टे पात्रता सह प्रवेश परिक्षा NEET में राष्टे मुक्त विश्व दाले शिक्षा और संसान NIOS प्राइवेट छात्रों और बायलोजी को बतोर अतिरिक्त विशे पढ़ने वाले छात्रों को एंट्री नहीं मिलेगी केंद्री मातिमिक शिक्षा बोर्ड CBSE ने NEET का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है इसके आवेदन शुक्रुबार से सुरू हो जा रहे हैं देश भर में यह प्रवेश परिक्षा 6 मई को आईजूद की जाएगी नीट परिक्षा से ना केवल, MBS, BDS, BDS बलकी बेटेनरी, आईरवेद, होमेपेद के कोर्स में भी दागला मिलेगा इस बार नीट में कई बदलाव देखने को मिले हैं CBSE ने साफ कर दिया है कि NIUS या प्राइवेट शात्रों को नीट में शामिल होने का इस साल मोगा नहीं मिलेगा नोटिफिकेशन के मुताबिक आवेदक की आईउ 17-25 वर्स के बीच होनी चाहिए बाकी जो है पेज नंबर 14 पर है वो भी मैं आपको दिखा जाता हूँ इसमें लिखा है नियमान उशार सूट चूट दी जाएगी नीट के लिए समानने और अभी शेया ब्यारतियों को 14 रुपे जबकि SC ST दिव्यां के ब्यारतियों को 700 रुपे सुल्क के देना होगा सब यह ब्यारतियों को नीट के लिए आधार नंबर दिना आनिवार रहे हैं परिक्षा आवेदन पत्र भरने के लिए देश भर में सुभीदा केदर बनाए गए जो न्यूस पेपर है उसकी कटिंग अब मैं आपको लेगे चलता हूँ नीट की में वेबसाइट पर यह देखिए यह हम नीट की में वेबसाइट पर cbsc.nic.in अब जब आपके सामने यह इस टाइप से ओपन होगा तो आपको क्लिक करना है एडमिशन नोटिस पर जैसी एज प्राइवेट कंडिडेट शैल नोट भी एलेजिबल तो अपियर फोर नेशनल एलेजिबिलिटी कम एंट्रेंस टेस्ट अंडर ग्रेजुएट फर्दर फर्दर मॉर स्टडी ऑफ बायलोजी बाय टेक्नोलोजी एज एज एडिशनल सब्जेक्ट एड टैंथ प्लस त नोट भी परमिशिबल थीक है यह जो मैंने आपको इंगली पड़कर बथा ये अभी अभी मैंने आपको हिंदी में यहां परभत अधा भी नोटी से जो अभी मैंने आपको इस वेब किया है तो आप एलेजिवल नहीं है नीट का एक्जाम देने के लिए हैं तो चलिए अब चलते हैं कैमरे की तरफ देखा तो यह दो जो मैं आपको नियूज दिखाई है पहली तो है जो नियूज पर माई है दूसरी मैंने नीट की में वेब साइड जो है वहां से आपको यह नहीं है मतलब यह है कि अगर आप अगर आपने अपनी स्कूल से ट्वेल्थ किया है या प्राइवेट स्टूडेंट है आप या एक सब्सक्राइब और लो तो यह उसका वेल्यू कम तो नहीं हो जाएगी इस जो इस बार जो इन्होंने बनाया है इसको देखकर तो बहुत सा एक अजीब सा दिमां में बैठ गया है कि रियल में कहीं ऐसा ना हो जाए कि यह आप लोग कर रहे हैं यह कहीं इन्वेलिड ना हो जाए चलिए बहारा जो भी है वह आगे देखें देखा जाएगा कि यह वैलिड होता है बीवेस बन डॉक्टर बन जाओं या जो भी मेडिकल लाइना चूज करना चाहते हैं तो आप अपनी स्टडी को रेगुलर करेंगे तभी आपको इसके लिए एलेजिबल किया जाएगा अधरवाइज आपको एलेजिबल नहीं किया जाएगा तो यह था आज का लेटेस तब तक के लिए बाबाए